स्वास्थ्य सेवाओं को बाधित करने वाली आशा और आशा फैसिलिटेटरों को बर्खास्त किया जाएगा। साथ ही इन लोगों पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। गुरुवार को राज्य स्वास्थ्य समिति के कार्यपालक निदेशक लोकेश कुमार सिंह ने सभी जिला अधिकारियों को पत्र लिखकर सेवाओं को बाधित करने वाली आशा कार्यकर्ताओं और फैसिलिटेटरों को नौकरी से हटाने और उनके स्थान पर नई नियुक्ति करने का निर्देश दिया है। अपनी विभिन्न मांगों को लेकर आशा और आशा फैसिलिटेटर एक दिसंबर 2018 से काम का बहिष्कार कर रहे हैं। इनके द्वारा एम्बुलेंस परिचालन, नियमित टीकाकरण, ओपीडी, संस्थागत प्रसव समेत अन्य सेवाओं का बाधित किया जा रहा है। 12 जुलाई से लगातार हड़ताल जारी है और लगातार आशा कार्यकर्ता जो है अनिश्चितकालीन हड़ताल पर बैठी हुई है। तो काफ़ी जो है बहुत सारे कर्मचारियों के द्वारा जो है ये धमकी दी जा रही है कि उन्हें जो है नौकरी से निकाल दिया जाएगा, उन पर कानूनी कार्रवाई की जाएगी। तो इस तरह के तमाम जो है बातें कहकर आशा कर्मियों को डराया जा रहा है और आशा कर्मियों के साथ कहीं जो है कुछ कुछ जगहों पर दुर्व्यवहार भी की जा रही है। तो आशा कार्यकर्ताओं से मेरा निवेदन है कि आप लोग डरे नहीं, अनिश्चितकालीन हड़ताल पर बने रहिए, क्योंकि आप लोगों को पता है कि आप जितना काम करते हैं उसके बदले में आपकी जो प्रोत्साहन राशि मिलनी चाहिए वो आप लोगों को नहीं मिलती है। तो इस बार जो है आप लोगों की मांगे जो है नौ सूत्री मांगे आप लोगों की है, तो ये नौ सूत्री मांगों को लेकर आप जो हड़ताल पर लगे हुए हैं तो इस हड़ताल पर लगे रहिए, आपको डरने की कोई ज़रूरत नहीं है। पटना के गांधी मैदान में जाइए, सभी आशा कार्यकर्ता से निवेदन है कि आप सभी लोग पटना के गांधी मैदान में जाइए और हड़ताल में जो है अपना भागीदारी निभाइए, आप साथ रहिए और परिणाम आप लोगों के हित में होगा।